एवरीवन गुड आफ्टरनून और अभी मैं बैठी हूँ फ्री होके कपड़े वपड़े धो के ऊपर रूम में सुखा के आई हूँ पूरे बाल यहाँ से ना बिगड़ गए। सर पे जैसे ही साड़ी रखो ना पूरे बालों की ना आ, से पूरा लुक ही चेंज हो जाता है। और कल मुझे किसी ने कहा कि दी आज आप बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे। तो यस मुझे पता है कि मैं नहीं अच्छी लग रही थी क्योंकि पता है कल मैंने सुबह नहाई थी ना तब से मुँह धोया था। उसके बाद मैंने शाम को मुँह भी नहीं धोया था क्योंकि मुझे ठंड लगती है मुझे बहुत इरिटेशन होती है लगता है कि मैं अपना चेहरा भी ना धोऊं और उसी वजह से देखो मुझे क्या हुआ। है ना? क्योंकि मैं अपना फेस है ना वो वॉश नहीं करती हूँ, मुझे ठंडी लगती है। और जबकि चाहे ठंडी हो, चाहे गर्मी हो, आपको अपना फेस है ना रेगुलरली वॉश करना चाहिए। उससे क्या होता है कि अगर आप अपना चेहरा नहीं धोएँगे ना तो जो भी ऑयल और जो भी गंदगी होती है ना वो आपकी स्किन में चली जाती है, फिर आपको पिंपल होना स्टार्ट हो जाते हैं, जैसा कि मुझे हो गया है। बट क्या करूँ? नहीं होता भैया, ठंडी लगती है। देखो अभी मैं स्वेटर पहन के बैठी हूँ और मेरी आरू है ना वो ऐसे ही घूम रही है, मुझसे तो भैया नहीं होता। और पूरी साड़ी का ना लुक ही चेंज हो जाता है। एक एक ने मुझे कमेंट किया था कि दी आपकी कितनी अच्छी और डिज़ाइनर साड़ी है, लेकिन स्वेटर की वजह से पता ही नहीं पड़ रहा था कि आपकी साड़ी का ना किस तरह का पैटर्न है। और जैसे ही आपने स्वेटर उतारा ना तो आपकी साड़ी हमको बहुत अच्छी लगी तो मुझे उनका कमेंट अच्छा लगा। और एक ने मुझे ये बोला कि दी आपकी साड़ी की जो डिज़ाइन है वो और आपके पर्दे की जो डिज़ाइन है ना वो भी सेम है। तो यस, सही बात है। जब मैं खड़ी हुई ना तो मैंने इस बात को गौर किया, मैंने कहा डिज़ाइन भी है कि कल को बाई चांस है ना अगर मुझे पर्दे बनाने का मन होगा ना तो मैं उस साड़ी से बहुत सुंदर पर्दे बना सकती हूँ। जब मेरी वो साड़ी थोड़ी बहुत पुरानी हो जाएगी ना तो मैं उससे पर्दे बना दूँगी, काफ़ी अच्छे लगेंगे। तो ये आइडिया मुझे उसी दिन आ गया था। और अभी है ना फ्री थी क्योंकि मैं सुबह से गई थी यहाँ बुलौआ में, नई बहू आई है भैया तो नई बहू के आने की काफ़ी सारी तैयारियाँ होती है और काफ़ी सारे ना गाना बजाना हमारे वहाँ पे ना वो कहते हैं बधाई गाए जाते हैं जब नई बहू आती है। तो काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि मैं ना चली जाती हूँ। देखो बुलौआ आता है तो जाना भी चाहिए और थोड़ा बहुत मन भी लग जाता है क्योंकि शादी ब्याह है ना ये बार बार नहीं आते हैं, तो ये जो माहौल है ना वो कभी कभी होता है। और ऐसा भी नहीं कि मुझे कहीं दूर जाना है तो कोरोना का खतरा हो, पीछे वाले घर में है और इतने कोई खास मेहमान भी नहीं है, वही हम दो चार गली की सब चली जाती हैं, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि मुझे एक है ना कमेंट आया था कि आपको कोरोना की वजह से पार्टी में आप जा सकते हो, अगर आप कोरोना को इतना वो कहते हो कि चारों तरफ ये है वो है, फिर आप पार्टी में क्यों जा रहे हो। पार्टी क्या है, खिड़की खोलूंगी तो वहाँ चली जाऊंगी, वो उनका घर ये मेरा घर, कोई ऐसी पार्टी वगैरह नहीं है। हमारे गांव में शहरों की तरह चीज़ें नहीं होती हैं। अब वो चीज़ें मैं आपको नहीं समझा सकती क्योंकि गांव की ज़िंदगी और शहर की ज़िंदगी में बहुत अंतर होता है और यहाँ के माहौल में भी बहुत अंतर होता है।
तो जो रहता है ना उसको पता होता है। और गाँव के रीति रिवाज आप लोगों को मैंने दिखाए थे, हमारे वहाँ पे भी ना उसको खोइया कहते हैं, जो कि भैया मुझे ना बहुत अजीब लगता है, क्योंकि देखो मेरे मायके में ये सारी चीज़ें नहीं होती थी, हालाँकि मेरी कास्ट यही है, लेकिन गुजराती लोग जानते नहीं थे कुछ भी हो तो फिर अनजानों के बीच में हम अकेले कर रहे हैं तो हम ही बेवकूफ़ लगेंगे। तो हमारे वहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं होती थी, लेकिन शादी के बाद यहाँ पर मैं आई, मैंने सारी चीज़ें देखी तो मेरे लिए तो ये नई है और मुझे बड़ी शर्म लगती है, मैं नहीं जा पाती हूँ और ना ही मुझे वो सारी चीज़ें आती हैं। और नॉर्मली ढोलक पे गाना नाचना वगैरह तो मुझे आता है, थोड़ा बहुत आता है वो भी, लेकिन प्रॉपर जो गाँव की लेडी होती है ना कि गाने बजाने में एकदम परफेक्ट होती हैं, वो चीज़ की कमी मेरी ज़िंदगी में मुझे खलती है। क्योंकि जब ऐसा माहौल आता है ना तो फिर हमको लगता है कि काश हमको भी ये चीज़ आ रही होती, क्योंकि हर मैं मेरा मानना तो हमेशा से यही है कि औरत को हर चीज़ आनी चाहिए, चाहे वो ढोलक बजाना हो, चाहे वो नाचना हो, चाहे वो गाना हो, सब कुछ आना चाहिए। लेकिन बस गुजरात में ये चीज़ नहीं होती थी ना, इसलिए मैं किसी को देखकर सीख भी नहीं पाई और मेरे फैमिली में भी ये चीज़ नहीं होती थी। तो ये मेरा माइनस पॉइंट है जो कि ऐसे टाइम पर ना मुझे बहुत खलता है। तो वो वक्त वक्त की बात है। तो अभी मैं फ्री बैठी थी और आज है ना मैं अपना जो डिनर है ना वो जल्दी बनाऊंगी और केवल मेरे लिए और आरू के लिए बनाएंगे। और बनाऊंगी मैं, क्या बनाऊंगी वो पता नहीं है, क्योंकि जय को है ना जाना है शाम को खाना खाने, दावत अभी चल रही है, शादियों का सीजन है, तो वो जाएंगे खाना खाने और मैं और आरू है, तो देखते हैं क्या बनाऊंगी। सोचा तो था कि आज बाजरे की रोटी बनाऊंगी चूल्हे पे, अब एक जन के लिए मैं क्या चूल्हा जलाऊं, दो रोटी बनानी है, दो रोटी के लिए इतना आखतरे करो, तो इससे तो अच्छा है कि मैं ना गैस पे बना लूंगी। फिर देखते हैं, अभी कोई डिसाइड नहीं है। तो चलिए अभी मैं थोड़ी देर ना लेटने आई हूँ, थोड़ी देर लेट लेती हूँ, आराम करती हूँ, फिर आप लोगों से शाम को मिलती हूँ मैं। और ना आज पता है मेरा पास मेरे पास कोई काम नहीं है, क्योंकि हाँ केवल मशीन में कपड़े पड़े तो वो जब लाइट आएगी ना तब दूंगी। ये अभी इन्वर्टर चल रहा है और लाइट नहीं है, तो मशीन में कपड़े पड़े हैं वो उनको ना ड्रायर में डालना है, बट लाइट काफ़ी देर से चली गई है। तो देखो जब आएगी तब वो काम करूंगी। और फिलहाल के लिए अभी कोई काम नहीं है, खाना बनाऊंगी, उसके बाद बर्तन मांजूंगी और लाइट आ जाएगी तो कपड़े धोऊंगी। क्या पता शायद शाम को भी धोऊं, क्योंकि लाइट का कोई भरोसा नहीं रहता है, कब आती है कब जाती है। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं आई थी लेटने और है ना अब मैं सोच रही हूँ सारे कुशन वगैरह ना इनको उठा के बेड में रख दूँ। कुशन नहीं तो फिर देखती हूँ कुछ ना कुछ चेंज करने का सोच रही हूँ। तो चलिए, और मैं पता है क्या सोच रही हूँ कि मैं एक क्वेश्चन आंसर वीडियो बनाऊँ, क्योंकि काफ़ी आप लोगों के ऐसे क्वेश्चन है ना कि जो कि हम व्लॉग में नहीं बोल सकते हैं, तो ऐसा मन करता है कि एक पूरी वीडियो ही बना दूँ जिसमें मैं आपके जो क्वेश्चन है ना उनके आंसर दूँ। सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके हस्बैंड क्या करते हैं, और सेकंड क्वेश्चन कि वो स्कूल किसका है, थर्ड क्वेश्चन है I think कि आपके हस्बैंड टीचर हैं तो, और फोर्थ क्वेश्चन है कि अगर आपके हस्बैंड टीचर है तो वो कौन से सब्जेक्ट के टीचर हैं, और पांचवा क्वेश्चन है कि क्या मैं एक टीचर हूँ, और और काफ़ी सारे पानी का क्वेश्चन आता है कि पानी का बिज़नेस ये क्या होता है, आप पानी के पैसे क्यों लेते हो, क्योंकि काफ़ी नए व्यूअर है ना, उनको कुछ भी नहीं पता। और मैं दो साल से यूट्यूब पर हूँ तो जो मेरे पुराने व्यूअर हैं उनको मेरे बारे में सब कुछ पता है कि क्या है, स्कूल किसका है, पानी के बिज़नेस का क्या है, और जो भी चीज़ें हैं जो मेरे फैमिली से रिलेटेड या मेरी कोई भी चीज़ें है ना, क्योंकि देखो यूट्यूब पर मैं ना एक लिमिटेड चीज़ ही शेयर करती हूँ। मैं ऐसा नहीं कि अपनी फैमिली मेम्बर को लेके सारी चीज़ें शेयर कर दूँ या फिर अपने बिजनेस को लेके मैं सारी चीज़ें शेयर करूँ। मैं एक लिमिटेड चीज़ ही शेयर करती हूँ और जो कि करना भी चाहिए। काफ़ी लोग हैं, मैंने देखा है जो डिटेल में सारी चीज़ें शेयर करते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि सोशल मीडिया पर आपको डिटेल में सारी चीज़ें बतानी चाहिए, वो आपके लिए ही ठीक नहीं रहता। काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं, दी अपने गांव का नाम बताइए, दी आप अपने जो कस्बा है उसका नाम बताइए, आप अपना फ़ोन नंबर दीजिए। तो सोशल मीडिया पे हम सारी चीज़ें शेयर नहीं कर सकते, ये मैंने आपको काफ़ी बार बताया है और मैं फिर बता रही हूँ क्योंकि नए व्यूवर हैं, कुछ बच्चे भी हैं सोलह सत्रह साल के जो उनको नहीं पता। तो मेरे घर पे अभी कोई आया है, मैं आपसे फिर बात करती हूँ। गई थी मैं पानी देने, वो तो मेरी ड्यूटी है पूरे दिन की। तो चलिए अभी है ना लाइट आ गई है तो मशीन में से कपड़े निकाल के ड्रायर में डाल देती हूँ सूखने के लिए, और उनको मैं ना सुबह ही जाऊंगी सुखाने, अभी नहीं जाऊंगी। अब वैसे भी पौने सात तो हो ही गए हैं और ऊपर डर लगता है बंदर बैठे होंगे, तो रात को बहुत ज़्यादा बंदर बैठे रहते हैं। तो और देखिए मैंने अभी यहाँ पर ना इसमें लाइट जलाई है, कितने अच्छे लग रहे थे, पर रूम कितना अच्छा लगने लगता है ना लाइट जलते ही। तो चालू कर लेते हैं और चलते हैं कपड़े धोने, और किचन में भी चलेंगे, कुछ चाय कॉफ़ी बनाएंगे अपने लिए और खाना बनाएंगे। तो पहले मैं मशीन चला लूँ क्योंकि लाइट आ चुकी है, एक बार चला दूंगी, उसके बाद है ना मैं ड्रायर में निकाल दूंगी कपड़ों को। तो चलिए मैं काम अपना स्टार्ट कर लेती हूँ। यहाँ मैंने कढ़ाई में चढ़ाया है तेल, और आज मैंने लोहे की कढ़ाई यूज़ की है, और है ना तेल गरम हो गया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाले हैं आलू, क्योंकि आपको पता पड़ जाएगा कि तेल गरम हो गया है। और यहाँ पर है ना मैं अपने लिए बना रही हूँ कॉफ़ी, यानी दो कप बनाई है, एक कप बाहर पंडित जी बैठे हैं जो हमारा पानी लेकर आते हैं ना, वो तो पानी अभी ट्रांसफ़र हो रहा है, तो मैंने कहा चलो दो कप कॉफ़ी बना लेते हैं। और वो भी कॉफ़ी पीते हैं, चाय कम पीते हैं, तो फिर मेरा साथ हो जाता है पंडित जी के। तो है ना हम लोग बस यहाँ पे कॉफ़ी बना रहे हैं, और जब तक कॉफ़ी बनाई तब तक ये आलू भी ना अच्छे से फ्राई हो गए, और इनको फ्राई करके अभी रख दूंगी। उसके बाद पहले कॉफ़ी पी कर आऊँगी, उसके बाद आऊँगी और आलू की सब्ज़ी बनाऊँगी। मैंने आलू को ना पहले फ्राई करके रख दिया, और बहुत थोड़ी सी सब्ज़ी बना रही हूँ मेरे लिए और आरू के लिए, क्योंकि जे तो है नहीं तो हम लोग ही खाएंगे। और यहाँ पे एक कप पहले पीऊँगी कॉफ़ी। तो कॉफ़ी फिनिश हो चुकी, और उसके बाद ना मैं आ गई हूँ सब्ज़ी बनाने। तो तेल को अच्छे से मैंने गरम कर लिया, उसमें मैंने थोड़ी डाली है कलौंजी और जीरा, और वो दोनों भी फ्राई हो गए। तो मैंने कटी हुई प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट, ये सारी चीज़ें ऐड कर दी और इनको अच्छे से भून लेना है।
और जब ये मसाला भुन जाएगा, फिर हम डालेंगे पाउडर मसाल, मसाले धनिया और लाल मिर्च पाउडर और तीखी लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। ये सारे पाउडर मसाले डाल के, पानी डाल के अच्छे से भून लेना है। उसके बाद जो भुने हुए आलू रखे थे वो और मटर डाल दी। साथ ही साथ मैंने लंबे काट काट, कटे कटे ना टमाटर डाल दिए। मैंने लंबे काटे हैं, उससे ना सब्ज़ी का टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। और फिर स्वाद अनुसार डाल दिया नमक, थोड़ा सा डाल दूँगी पानी और इसके बाद है ना सब्ज़ी को मैं रख दूँगी दस से पंद्रह मिनट के लिए पकने के लिए। और 10 से 15 मिनट के अंदर सब्ज़ी हो गई डन, क्योंकि आलू आपके अगर पक जाते हैं ना तो समझिए आपकी सब्ज़ी हो गई, ग्रेवी भी थोड़ी थिक हो जानी चाहिए। फिर मैंने डाला यहाँ पे थोड़ा सा अमचूर पाउडर और थोड़ा सा डालूँगी मैं गरम मसाला और यहाँ पर सब्ज़ी हो जाएगी मेरी एकदम कंप्लीट। और साथ ही मैंने बनाए हैं चावल गर्मा गर्म और क्योंकि बाजरे की रोटी खाने का मन भी नहीं था और हम दो के लिए मैं क्या बनाती और आरू को बच्चों को दोनों को चावल खाने थे, तो फिर हम लोग यहाँ पे चावल और सब्ज़ी आज खाएँगे। बहुत अच्छी बनी थी सच में गाइस। कहते हैं ना कभी कभी सिंपल खाना भी बहुत अच्छा बनता है। और उसके बाद ये दोपहर से लेके अभी मेरे शाम तक के बर्तन इकट्ठे हो गए थे, तो ये सारे बर्तनों को क्लीन करूँगी मैं, उसके बाद करूँगी किचन को क्लीन और उसके बाद आप लोगों से आके मिलती हूँ, क्योंकि आज है ना कुछ काम मेरे पेंडिंग रह गए थे बुलौआ में जाने की वजह से। तो चलिए फटाफट से मैं काम कर लेती हूँ।
हमें ढूंढो। मम्मी चलो करो।
क्या करूँ?
वीडियो।
वीडियो चालू करूँ? नहीं, मैं नहीं बना रही वीडियो, मैं मोलू से बात नहीं कर रही मैं।
मम्मी तो करो।
बेटा चालू तो है,
ये नहीं मुझे ढूंढो।
चालू है। वो देखो वो छुपी पड़ी है एक घंटे से।
मुझे ढूंढो।
ढूंढो मम्मी मुझे ढूंढो, मम्मी मुझे ढूंढो।
मम्मी पापा से खेलना मम्मी।
हैं? ये कहाँ खो जाते हैं ये रोज रोज कहाँ खो जाते हैं?
मम्मी मैं ताई की घर पे हूँ।
ताई के घर पे? ठीक है तो वहीं सो जाना, मैं तो अपने घर सो रही हूँ।
हाँ। मम्मी मैं ताई के घर पर हूँ।
दोनों वहीं सो जाना, पापा को भी ले जाओ ताई के घर पे।
पापा भी है। मम्मी हमें ढूंढो ताई के घर पर है माँ।
ठीक है वहीं रहो, दोनों के दोनों वहीं रहो। है ये ठंडी नहीं लग रही? ठंडी नहीं लग रही पैरों में तुझे?
नहीं।
नहीं ठंडी लग गई तो ये ये देखो, ये ये
ई यो बहू है।
ये देखो,
बहू बहू है बहू।
ये बहू मेरे घर की देखिए
पापा है पापा।
बेटा, ये पापा नहीं है, ये बहू है एक तरह की।
ये पापा है।
चला जा मोलू अपने बाय करेंगे आज। तो अब हम मोलू के साथ इस वीडियो को कर रहे हैं एंड कल मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय और गुड नाइट।
मुझे भूल गई? नहीं।
नहीं बोले?
नहीं बोलूँगा मैं।
नहीं बोलेगा?
नहीं।
तुम बस बाय बोल दे, चल। बाय बाय।
नहीं।
बाय बाय
नहीं।
बोल।
बाय। लाइक बजा देना।
और सब्सक्राइब कर देना।
तब ऐसे कर लेना मुझे क्या बोलना नहीं आता।
इतना चाला नहीं आता बोलना थोड़ा अच्छा बोल लो तो। ओके तो चलिए मैं इस वीडियो को करती हूँ एंड और आज मैंने वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबी नहीं बनाना चाहती, छोटी सी वीडियो बनाना चाहती हूँ मैं। और कुछ खास अभी ऐसा कुछ है ही नहीं वीडियो में दिखाने के लिए, वही डेली रूटीन की लाइफ। तो चलिए इसी लाइफ के साथ अब करते हैं। बाय बाय, कल मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना प्लीज़, आप लोग तो व्यूज़ के साथ साथ लाइक देना भी भूल गए हो। तो चलिए bye bye, good night, good night, good night, अरे good night,
Good night. Good night. Bye. Good night.
bye bye, bye bye.